है वाट्सअप गाइस मैं हुआनिल मैं आपका आपका आपकी टेक्टीटोर इसमें बहुत बहुत सा अतरता हूं और मैं आपको बताने वाले को फाइप कूल एंड़र आपस के बारे मुद्ध जो कि काफी आपसे हैं और इससे आपका स्मार्टफोन और बेस्मार्ट बन आपके मदद से आप फेस्टग्राम एंड ट्विटर एक साथ ही यूज कर सकते हैं मैं तो गैस मैं इस्टग्राम और फेस्बुक यहां यहीं से ही यूज करता हूं और यह काफी नॉमल्ली यूजिंग के लिए अच्छा है बट लाइफ से सन नहीं कर सकते हैं और आपको इ इस्टग्राम को जाके फॉलो का लिजेट हो गया इस यह हो गया पहला एप और दूसरे आप की बात करें तो दूसरे आप का नाम है स्क्रिंसौट क्रॉप एंड सेर कर सकते हैं तो इसकाम डेमो देखते हैं पहले तो आपको इनेबल सर्विसेस करना होगा उसके बाद आप है मैं यहीं पर सीधा स्क्रिंसात ले लिता हूं तो यहां पर फूल स्क्रिंड की मैं स्क्रिंसा ले ली और यहां पर नॉर्मारल सा एक के दो dotreiben का टाइम लेता है शके बाद यहां पे Testament सब्सक्राइबबस और नीचेवी recycle और नीचे परüd क्रॉप यावी देनी आंशन करें तो यहां पर मैं share करके आपको दिखाता हूँ, share पर जैसे आप क्लिक नेंगे, यहां पर यह देखे आपको धेर सारे options निल जाती है, यानि कि आप कहीं पर भी रहे हैं, वहीं से screenshot लीजाए और वहीं से आप सीधे share कर सकते हैं, तो यह भी काफी cool and अच्छा option है आपके लिए, तो guys, तीसरे apps की बात करते हैं, तीसरे app का नाम है stream stream, यानि कि YouTube की वीडियो को आप stream कर सकते हैं, अपने home, आप कहीं भी कोई भी काम करते रहे हैं, और यहां पर वीडियो आपकी टॉप पर play होती रहेगी, तो guys, मैं मान लिए जए यह दो second option song को play करता हूँ, यहां पर आप play होने लगे, और यहां पर आप चाहें, तो और कोई भी काम कर सकते हैं, तो guys, यह तो हो गया हमारा, फूर्थ app की बात करें, तो यह है universal copy, इस app की मदद से आपको कहीं पर भी रहे हैं, वहां से आपको जैसे कि facebook पर रहते हैं, या फिर instagram, twitter पर आप text को copy नहीं कर सकते हैं, तो उस चीज़ यानि कि कोई भी website पर जैसे कहीं पर बैन होता है, तो वहां से आप जाके इस app की मदद से copy text को copy कर सकते हैं, तो यहां पर आपको पहले permission देनी होगी, जहां से मैंने इसके permission को allow कर दिया, और इसके बाद, यहां पर दिखें, टॉप प इसमानले से मुझे यहां पर text copy करना है, तो मैं यहां पर scroll करूंगा अपने notification बार को, और यहां पर universal copy को tap करूंगा, यहां पर आपकी screenshot ले लिजएगी, screenshot लेने के बाद आप यहां से जाके जैसे आपको जो-जो text copy करना है, वहां पर select कर लिजए, यहां से copy कर सकते हैं, कॉपी करने के बाद आप पोस्ट करें तो यह तो ऊपर इसे चाहे तो बाइग कर सकते हैं और ना चाहे तो आप new मिल जाएंगी इजे तो हो गया है आज के फाइफ एप्स तो गैज अगर आपको ये वीडियो पसंद दे तो प्लीज लाइक के बटन पे क्लिक कर दीजे और चैनल को सब्सक्राइब बढ़ना तो बुलिएगा मत क्योंकि व्यूस जाधा होते हैं और सब्सक्राइब करें तो सब्सक्राइब तो बनता है ना थैंक यू